नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं netflix पर रिलीज़ हुई एक स्पेनिश फ़िल्म के बारे में, जिसका नाम है through my window across the sea. ये 2022 में आई हुई through my window का सीक्वल है। ये एक रोमांटिक ड्रामा फ़िल्म है, जहाँ पे इसको देखने के बाद मेरा जो ओपिनियन बनता है, उसको मैं अगर आपको बताऊँ तो मेरे लिए ये फ़िल्म एक हवस का अड्डा और sex की भरी हुई फ़िल्म है, क्योंकि इस फ़िल्म में प्यार तो दूर दूर तक नहीं था, बस पूरी ही फ़िल्म में आपको sex, न्यूडिटी और हवस ही देखने को मिलेगी, उसके अलावा फ़िल्म में कुछ भी नहीं था। अब दोस्तों, मैंने इसका पहला पार्ट तो देखा नहीं है, मैंने डायरेक्टली इसका दूसरा पार्ट ही देखा, मुझे पता नहीं था कि इसका पहला पार्ट रिलीज़ हो चुका था। अब इस फिल्म में रकेल और एरिस लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में रहते हैं, जहाँ पे एरिस किसी और जगह पे है, वहाँ पे पढ़ाई करता है और रकेल किसी और जगह पे, वहाँ पे वो लोग फ़ोन से बातचीत करते हैं रहते हैं, लेकिन उनके रिलेशनशिप में थोड़ी बहुत अंतर आ जाती है, प्रॉब्लम्स आ जाती है। अब वो प्रॉब्लम्स कहाँ तक आगे बढ़ जाती है ये जानने के लिए आपको फिल्म देखनी पड़ेगी। अब दोस्तों, मैं कहीं ना कहीं ऐसा सोच रहा था कि यार कुछ आगे जाके फिल्म में ये लोग एरिस और रकेल का थोड़ा ऐसा रिलेशनशिप दिखाएंगे जो हम हमें इमोशनली कनेक्ट कर दे, वो दोनों अपने प्यार के प्रति क्या-क्या कर सकते हैं वो हमें देखने को मिले। लेकिन फिल्म में क्या करते हैं, किस करते हैं, sex करते हैं, किस करते हैं, sex करते हैं, बस ये जो दो बातें हैं वो हर 10-15 मिनट में वो लोग शुरू हो जाते हैं। अरे इसके आगे भी प्यार होता है, मैं मानता हूँ भाई ये चीज़ें ज़रूरी है, लेकिन इसके आगे भी तो बढ़ो। वो लोग एक दूसरे के प्रति कितनी भावनाएं रखते हैं, एक दूसरे का कितना सम्मान करते हैं, ये कुछ नहीं दिखाया जाता। उल्टा क्या दिखाया जा रहा है, उन दोनों को एक दूसरे के प्रति कैसी जेलसी है, वो लोग अपने ही पार्टनर्स को धोखा दे रहे हैं, किसी और के साथ वो किस कर रही है, सो रही है, वो लड़का किसी और के साथ sex कर रहा है, बस यही पूरी फिल्म में दिखाया जा रहा है। मतलब ये लोग रिलेशनशिप को ऐसे दिखा दे रहे हैं जैसे कोई एक नल्ला सामान हो, उसका हम कैसे थ्रू एंड यूज़ कर देते हैं, बस ऐसा ही ये लोग दिखा रहे हैं कि रिलेशनशिप तो ऐसी ही है, आपको यूज़ करो और फेंक दो अगर पसंद नहीं आ रही। अरे ऐसे रिलेशनशिप बनती है क्या? अगर आपके बीच में अनबन भी है तो आप बैठ के बात कर सकते हो, उसका सोल्यूशन निकाल सकते हो, आप कुछ भी प्रॉब्लम का हल निकाल सकते हो। लेकिन ये क्या बात हुई कि बस अगर पार्टनर में कुछ कमी है चलो दूसरे के साथ sex करते हैं, दूसरे के साथ हवस का अपना अड्डा जमाते हैं, बस पूरी ही फिल्म में आपको यही देखने को मिलेगा। मुझे तो प्यार दूर दूर तक कहीं पे भी नज़र में नहीं आ रहा था, ना रकेल की आंखों में दिख रहा था और ना एरिस के चेहरे पे दिख रहा था, कहीं पे भी नहीं। मुझे तो उल्टा यही लग रहा था कि भाई दोनों जब भी मिलने वाले हैं sex ही करेंगे, क्योंकि बीच में एक आध बीच वाला जहाँ पे सीन आता है जहाँ पे वो लोग तैर के कहीं पे चले जाते हैं, वहाँ पे पूरे का पूरे न्यूडिटी ही दिखा दी है। मतलब इतना वो लोग अंदर से हवसी बन चुके हैं कि उनको sex के अलावा कुछ नहीं दिखता। उसके अलावा उनकी रिलेशनशिप आगे क्या बढ़ रही है, उनके जीवन में क्या हो रहा है, वो लोग आपस में कुछ बात ही नहीं करते।
मतलब सच बता रहा हूँ दोस्तों, इतनी भद्दी ये फिल्म लग रही थी ना कि देखने में ही मज़ा नहीं आ रहा था। ऊपर से फिल्म में एक आध एक कैरेक्टर है लड़की का, वो लोग थ्री सम करते हैं। मतलब उस चीज़ की क्या ज़रूरत थी अभी भी मेरे को समझ में नहीं आ रहा कि वो लोग रिलेशनशिप में होते हुए भी वो लोग थ्री सम करना चाहते हैं। उनकी अलग से फैंटेसी है कि मुझे थ्री सम करना है। तो आपको फिल्म में देखने को मिलेगा एक सीन में जहाँ पे एक लड़की को किस करते हैं, उसके बाद वो लोग थ्री सम करते हैं। मतलब सच में असहनीय थी मूवी। और इसका तीसरा पार्ट भी अनाउंस हो चुका है, आपको इसके एंडिंग में तीसरा पार्ट भी देखने को मिलेगा, वो जो 2024 में आएगा। और उसका जो नाम रखा गया है through my window looking at you. अभी उसमें वापस से एरिस रकेल को मनाएगा, उनकी रिलेशनशिप आगे बढ़ेगी, बस यही कि सब घिसा पिटा कॉन्सेप्ट आगे चलने वाला है। तो मुझे तो ये फिल्म कुछ रोमांटिक से ज़्यादा हवस और सेक्स का अड्डा ही लगी है, उसके अलावा फिल्म में कुछ भी नहीं है। अगर आपको न्यूडिटी देखनी है, सेक्स देखना है, हवस देखनी है, तो ये फिल्म आप ज़रूर से चेकआउट करिएगा। लेकिन प्यार भरी जो भावनाएं होती है जिसके साथ हम इमोशनली कनेक्ट हो जाते हैं, वो फिल्म इस ये नहीं है। मतलब इस फिल्म में वो चीज़ मिसिंग ही रहेगी। मैं इस फिल्म को दूंगा 2 आउट ऑफ 10 स्टार्स। आपको ये रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा, और अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलते हैं। जय श्री राम।